आज मैं आपको एक इतनी बढ़िया और झटपट बनने वाली पनीर की रेसिपी बताऊँगी ना कि सारी रेसिपीज़ पनीर की फेल है। यानी कि अगर आप पनीर भुजिया के बहुत शौकीन हैं, matar paneer के बहुत शौकीन हैं और सोया पनीर के बहुत शौकीन हैं, खोया पनीर के बहुत शौकीन हैं, इन सभी पनीर के अलावा ये वाली पनीर की सब्ज़ी आप बना लेंगे ना तो आप इसके फ़ैन हो जाएँगे। बहुत झटपट बनने वाली सब्ज़ी है, आप इसको टिफ़िन रेसिपी कह सकते हैं क्योंकि एकदम ड्राई बनती है, बच्चों के टिफ़िन के लिए बहुत अच्छी है। breakfast हो, डिनर हो, बहुत अच्छी एक टिफ टिफ़िन रेसिपीज़ के साथ साथ गेस्ट को खिलाने वाली भी रेसिपी है। तो चलिए फटाफट 300 ग्राम पनीर ले लिया है, पानी को किया है गरम। जैसे पानी गर्म हुआ है पनीर को डाल दिया और गैस को बंद कर दिया। एक ही मिनट रखिएगा आप पनीर को और इसको निकाल लीजिएगा बाहर पानी से। और उसके बाद दही ले लिया है डेढ़ कप के आसपास। इसमें बेसिक से मसाले जैसे कि हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, एक चम्मच धनिया डाला है, कसूर और थोड़ी सी मैंने Italian seasoning, red chilli flakes डाली है और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ मीट मसाला एक चम्मच। अब अगर आप मीट मसाला नहीं ऐड करना चाहते हैं तो आप कोई भी पनीर का मसाला ऐड कर सकते हैं या आप पाव भाजी मसाला भी ऐड कर सकते हैं। और फिर इसमें नमक ऐड कर देना है आधा चम्मच और उसके बाद इन सभी को बहुत अच्छे से फेंट लेना है और फिर इसमें थोड़ा सा मटर ऐड कर देना है। अब अगर आप चाहें तो इसमें जो सारी सब्जियाँ भी सर्दियों में आती है वो भी थोड़ा थोड़ा लेकर इसमें ऐड कर सकते हैं और इसको बढ़िया से मैरिनेट करके एक बहुत बढ़िया सी क्विक मिक्स वेज भी बना सकते हैं या जो मैं बना रही हूँ हम वो बनाएँगे। तो फिर इसमें मैंने पनीर को क्यूब्स में कट कर लिया है और फिर इसको मैं हाथों से मिक्स इसलिए कर रही हूँ ताकि जो पनीर है गर्म पानी में रहा है एक से दो मिनट तो वो टूटे नहीं। और इसको मैं ओवरनाइट रखूँगी, यानी ये वाला स्टेप मैंने रात में किया था इसलिए मैं इसको टिफ़िन सब्ज़ी और breakfast कह रही थी क्योंकि ये सुबह अब ये बहुत जल्दी बन जाएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा क्योंकि ये दही में ओवरनाइट रहेगा। तीन तो आप सब्ज़ी बना लेते हैं क्योंकि रात भर ये दही में मैरिनेट हमने कर दिया था तो ये इसमें कुछ भी हम ज़्यादा चीज़ नहीं ऐड करेंगे, बस लहसुन, प्याज, हरी मिर्च, टमाटर और मेरे पास गाजर थी तो उसको भी ले लिया है, कट कर लिया। आप अपना मनपसंद कैसे भी इनको कट कर सकते हैं। और उसके बाद जो मिर्च थी मैंने मोटी वाली ली है, तीखी कम होती है इसलिए बच्चों की वजह से आप पतली वाली भी हरी मिर्च कर सकते हैं। फिर सरसों का तेल ऐड कर देना है कढ़ाई में और सिर्फ जीरा मैं ऐड करूँगी, यानी कि सिर्फ जीरे का तड़का दिया जाएगा। और फिर लहसुन को ऐड कर देना है, प्याज को ऐड कर देना है। जब प्याज हल्की सी फ्राई हो जाएगी फिर इसमें टमाटर ऐड कर देना है और बढ़िया से टमाटर और प्याज को हमें फ्राई कर लेना है। और अब हमें इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करना है क्योंकि हम पनीर में पहले ही नमक ऐड कर चुके थे, आधा चम्मच, तो बस उतना ही नमक ऐड करना है जितना हमें प्याज, टमाटर और गाजरों के लिए चाहिए, जिससे प्याज और टमाटर अच्छे से गल जाएगा। थोड़ा देर कवर कर दीजिए एक कुछ सेकंड के लिए, 10 से 15 सेकंड के लिए, और फिर इसमें गाजरों को ऐड कर दीजिए बढ़िया से।
इतना पका लीजिए कि गाजर आपके अस्सी प्रतिशत तक पक जाए और फिर इसमें हमारा मैरिनेट किया हुआ पनीर को ऐड कर देना है और बहुत जल्दी बन जाएगी। अब आपको पानी वानी कुछ नहीं डालना। इसके अलावा आप देख सकते हैं मैंने कोई भी मसाला इसमें ऐड नहीं किया है। ये ऐसे ही बहुत अच्छी लगने वाली है। जिस तरीके से जब मैं आपको पनीर भुजिया की रेसिपी लाई थी, आप लोगों ने उसको इतना ज़्यादा प्यार दिया था और वो भी बहुत जल्दी झटपट बन जाती है। इसी तरीके से ये वाली भी पनीर की सब्ज़ी बहुत झटपट बन जाएगी। आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा मेरे कहने से। और अब ये बिल्कुल रेडी है। थोड़ी सी कसूरी मेथी इसमें ऐड कर दीजिए ऊपर से और गैस बंद करने के बाद इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर दीजिए। आप बहुत और ज़्यादा हरा धनिया ऐड करिएगा। बच्चे मेरे थोड़ा आनाकानी करने लगते हैं, छोटे वाले बच्ची बेटी मेरी आनाकानी करती है, इसलिए हरा धनिया की मात्रा मैं थोड़ी कम रखती हूँ। आप लेकिन इसमें ढेर सारा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया ऐड करिएगा और टेस्ट इसका दुगना हो जाएगा। इसको चलिए सर्व करते हैं क्योंकि breakfast का टाइम है। तो आइए बढ़िया सा एक breakfast इसमें हम निकालेंगे। तो कुछ स्नैक्स के तौर पे मखाने ले लिए थे मैंने, पपड़ी ले ली थी और साथ ही पनीर के मैंने पराठे भी बना लिए थे, उसको ले लिया है, सैंडविच भी ले लिया है और फिर बढ़िया सी पनीर की सब्ज़ी को रखिए और एंजॉय करिए सब्ज़ी को। एक बार ज़रूर बनाइए, इतनी झटपट बन जाती है और, और हम रात में ही इसको फ्रिज में रख देंगे मैरिनेट करके, तो सुबह इतना झटपट ये बनकर रेडी हो जाता है, बहुत जल्दी और बहुत क्विक और बहुत ही टेस्टी, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा सर्दियाँ हैं तो इस तरीके से हम बहुत से काम रात में अगर कर लें तो सुबह आसानी रहती है काम करने में। मैं तो बहुत से काम ऐसे हैं जैसे कि पालक आई या मेथे, मैं इकट्ठा ही इनको कट करके रख लेती हूँ, या मटर आती है तो उसको इकट्ठा ही छील के रख लेती हूँ। उससे हमारे बाकी बहुत से काम आसान हो जाते हैं सुबह ठंड में करने में। रेसिपी पसंद आई हो, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करते जाइएगा और मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इसके अलावा मैं बहुत हेल्दी टिफ़िन वीडियोस भी लाती हूँ। Thank you so much मेरे साथ जुड़े रहने के लिए। Bye bye.